शहर के नाकवनी थाना शेतर में एक संसरी हीज मामला सामने आया है जिसमें एक बुज़ुर के साथ सोशल साइट फेस्बुक पर फ्रेंड बनकर आया युवक घर में लूट पाट कर फरार हो गया बुज़ुर के घर में अकेला रहता था जबकि उसका परिवार विदेश में बसा है मामले के सूशना पर पहुंचरी पुलिस ने चार्ट शुरू कर दी है महानगर के थाना नाकवनी शेतर के जबू का नाला निवासी जाहिद हुसैन प्राइविट कंपनी से रिटार्ड इंजीनियर है जाहिद के फैमली विदेश में रहती है और वे घर में अकेले रहते हैं जाहिद के मताबिक समीर नाम की एक युवक से उनकी फेस्बूक पर दोस्ती हो गई थी पहले फोन पर बाची शुरू ही तो फिर उसका जाहिद के घर आना जाना शुरू हो गया बुद्वार रात समीर ने जाहिद हुसैन को उनके घर में बंदग बना दिया और अलमारी में रखी नगदी, जेवराद वा लैपटाप सहीद 8 लाग की लूट को अंजाम दी दिया और फरार हो गया किसी तरह जाहिद ने घटा के सूचना परिशितों को दी जिसके बाद पुलिस माकरे पर पहुची और पूछ ताच की लेकिन किसी को भी जाहिद द्वारा बताए गई कहानी पर यकीन नहीं हो रहा है कि जाहिद के मताबिक फेस्बुक फ्रेंड अकसर उसके घर आता था और देरा तक उसके साथ बिताता था और फिरा चानक लूट पार्ट कैसे कर गया वही इस मामले में पुलिस ने जाच कर कारवई की बात कही है वही पुलिस के ओर से पूरे मामले में जाच की जा रही है साथ ही सीओ कोतवाली गजरास सिंग ने बताए कि फेस्बुक पर बुजर्ग से एक युवक से दोस्ती हुई उसके बाद उसका उसके घर आना जाना शुरू हो गया और देरात में उसके घर चोरी के घटना को अजाम दे कर वो युवक फरार हो गया यह एज दिनकी लगबग 70 साल है और पिछले चार साल से यहां रहते हैं कि तीन साल से सौधी अरब से जॉब छोड़के जब आये थे रिकाय रोके तब से यहां आने के बाद इनका एक फेस्बुक पे एक फेस्बुक फ्रेंड बन गया था तो पिछले तीन साल में कई बार आया और वही कर रात में आया साड़े ग्यारा बजे ने पहले फॉन किया तो मैं आना चाहता हूं कि इन्होंने दरवाजा कूल लिया और इनका कु किस लिए है स्ट्रेस हुआ है क्या नाम था उस का और भाए नाम से क्या शिनर वहीं च्यूसरि नाम बदा रहा है कि अग्या इच्छल न का फेस्बुक बटा रहा है कि ये प्रेंपी पर करें हो चला के